जय महाकाल। क्लास को स्टार्ट करते हैं और इस क्लास में प्रश्नावली 2.2 के प्रश्न और उदाहरण कंप्लीट करवाएंगे। और पिछली क्लास में प्रश्न एक से पाँच तक कंप्लीट करवाए थे। अगर आपने कंप्लीट नहीं किए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। और इस क्लास में कंप्लीट करवा देंगे प्रश्न और उदाहरण प्रश्नावली 2.2 के। तो लाइक कर दो सभी स्टूडेंट इस वीडियो को और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो अपने फ्रेंड सर्किल में। तब तक विद्यार्थी जुड़ रहे हैं, कैलकुलेशन का एक टाइप आपको बताते हैं। तो रैपिड फायर क्लास होगी, यहाँ पे डालते हैं calculation. My dear student, my dear student, type रहेगा किसी भी संख्या का घन निकालना। तो यहाँ पर लिखते हैं किसी भी संख्या का घन निकालना। अब यहाँ पर हम वन बाय वन संख्याएं लेंगे और आपको सिखाएंगे। घन का मतलब है होल घात तीन। माय डियर स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए, जैसे हमने ले लिया बारह की घातें तीन। मेरे प्यारे बच्चों, तीन डंडे आपको कर लेना है। तो बारह की घातें तीन आप विद इन सेकेंड में बताओगे। तो देखो यहाँ पे तीन डंडे ऐसे करके करना है। यहाँ पे लिखना है दो की घातें तीन आठ, फिर यहाँ पे लिखना है वन की घात तीन वन, फिर इसके बाद में वन का स्क्वायर करके दो में गुणा करना है। मेरे प्यारे बच्चों, वन का स्क्वायर करके दो में गुणा करना है, तो यहाँ पे लिखना है, क्योंकि वन का स्क्वायर वन और दो में गुणा करोगे तो दो ही रहेगा। फिर इसके बाद यहाँ पर दो का वर्ग करके और वन में गुणा कर देना है। दो का वर्ग करके वन में गुणा कर देना है तो चार होगा दो का वर्ग और एक में गुणा करेंगे चार एकन चार, ठीक है। फिर इसके बाद में ये वाला ये वाला डबल कर देना है। डबल का मतलब दो दूनी चार, दो चाकू आठ, डबल करना है तो दो दूनी चार और दो चाकू आठ। देखो यहाँ पे अब इसे लिखना है। अगर यहाँ पे दो अंक होते तो एक अंक लिखा जाता, एक अंक है तो जैसे का तैसा। अगर यहाँ पे दो अंक होते या तीन अंक होते फिर भी आपको एक अंक ही लिखना है। जो बचे हुए अंक हैं इधर लिख देते जोड़ने के लिए, आपको समझते रहना है। फिर चार और आठ कितना हुआ, बारह हुआ, एक हासिल मिला, यहाँ पे दे देना है। अब प्लस कर लेना है, दो और एक तीन, तीन चार सात होता है। अब यहाँ पे हासिल नहीं मिला तो इसको ऐसे लिख लो, ठीक है। ऐसे करके आपको निकालना है बारह का घन। अब तेरह का सिखाते हैं वन बाय वन, इसको हम रफ करेंगे। तेरह का घन, माय डियर स्टूडेंट, तीन डंडे आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे लिखेंगे तेरह का घन। कितने डंडे ध्यान रखना है? तीन डंडे आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आएगा तीन की घातें तीन, तीन का घन कितना होता है? सत्ताईस होता है। यहाँ पर आएगा इसका घन, वन का घन वन। ये ध्यान रखना है, किसी भी संख्या का घन अगर निकालो तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है, फिर यहाँ पे लिखना है, फिर उसके बाद यहाँ पे, फिर यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर और यहाँ पर आपको घन करके लिखना है। यहाँ पे अंक आपको लेना पड़ेंगे, पहला अंक फिर बचा हुआ अंक, ठीक है। अब इसका स्क्वायर करके तीन में गुणा करना है, वन का वर्ग करके तीन में गुणा करो तो तीन ही तो मिलेगा। फिर इसके बाद में गुणा करना है तीन का वर्ग करके एक में, तीन का वर्ग नौ, नौ एकम नौ। अब बीच वाले का डबल करना होता है, दो का दो तिया छः, तीन का डबल, दो नेम अठारह। अब आपको क्या करना है, एक अंक लिखना है, हमने आपको बताया था, चाहे यहाँ पे दो अंक हो, चाहे तीन अंक हो, चाहे चार अंक हो, एक अंक ही लिखना है। जो अंक बचेंगे यहाँ पे उनको यहाँ पे लिख देना है, प्लस करना है, ठीक है। दो बचा दो यहाँ पे लिख के अब प्लस करना है। दो और नौ ग्यारह होता है, ग्यारह और आठ उन्नीस होता है, यहाँ पे लिख लीजिए। अब इसके बाद ये वन है और एक हासिल मिला है, कितना हो गया, दो हो गया, तो यहाँ पे आपको लिख देना है। अब प्लस कर करेंगे दो और तीन पाँच, पाँच और छः ग्यारह, एक हासिल मिला यहाँ पे दे दो, फिर प्लस कर दो, इतना मिल गया इक्कीस सत्तानवे, तेरह का घन। आगे बढ़ते हैं, अब आपको सिखाते हैं चौदह का घन। ऐसे ही आप विद इन सेकंड में बता सकते हो। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे लिखेंगे चौदह का घन, आपको तीन डंडे आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे इसका घन आएगा, चार का घन बता दीजिए चौंसठ, ठीक है। वन का घन बता दीजिए वन, यहाँ पर कैसे लिखोगे, वन का स्क्वायर करके चार में गुणा करना है तो कितना मिलेगा, चार ही मिलेगा। फिर इसके बाद में यहाँ पे कैसे लिखा जाता है, चार का वर्ग करके एक में गुणा करना है, सोलह मिला, सोलह एकम सोलह, ठीक है। अब बीच वाले का डबल करके लिख देना है, आठ हो गया, चार दूनी आठ, सोलह दूनी बत्तीस हो गया। अब आपको क्या करना है, लिखना है एक अंक बताया था, फिर छः बचा छः यहाँ पे दे दो। अब जोड़ लो, छः छः बारह, बारह और दो चौदह, एक मिला, जोड़ो एक और तीन, चार और एक हासिल पाँच, वो यहाँ पे लिखना है। अब जोड़ो पाँच चार नौ, नौ और आठ सत्रह, सत्रह की एक लिखना, एक हासिल मिला यहाँ पे दे दो, जोड़ दो दो, सत्ताईस चौवालीस आएगा चौदह का घन। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह का घन सिखाते हैं, रैपिड फायर। अब आप समझ में आ गया ना, पंद्रह का घन देखिए, पंद्रह का घन देखिए यहाँ पे, लाइक करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। पंद्रह का घन कितने डंडे बताए थे? तीन डंडे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे पाँच का घन आपको लिखना है, जो भी यहाँ पे अंक मिल जाए उसका घन यहाँ पे लिखना है, एक सौ पच्चीस। फिर इसके बाद में वन का घन यहाँ पे लिखना है, ठीक है। कोई भी हो अंक, इसके बाद कोई भी अंक हो इसका घन यहाँ पे लिखा जाता है और पहले अंक का घन यहाँ पे लिखा जाता है। ये क्लियर हुआ। अब इसके बाद में वन का स्क्वायर करके पाँच में गुणा कर देना है तो पाँच मिलेगा। फिर इसके बाद में पाँच का वर्ग करके एक में गुणा करना है तो पच्चीस मिलेगा। अब डबल करके लिखना है, बीच वालों का डबल करके लिखा जाता है, पाँच दूनी दस, पच्चीस दूना पचास। अब एक अंक लिखना है, बारह है, यहाँ पे दे दो, ठीक है, जोड़ लो, सात और जीरो सात रहेगा, ठीक है। अब इसके बाद में इन्हें जोड़ना है, यहाँ पे लिखना है, एक एक अंक करके आपको लिखना है, चाहे इसकी बात करें, चाहे इसकी बात करें, चाहे इसकी बात करें। तो मेरे प्यारे बच्चों, दो और एक कितना हुआ? तीन, तीन पाँच आठ हुआ, यहाँ पे दे दो आठ। अब जोड़ लो, आठ और पाँच तेरह, तेरह और जीरो तेरह ही मिलेगा, ठीक है। तेरह में एक हासिल मिला तो एक पहले से है और एक हासिल दो हो गया, दो यहाँ पे दे दो, कितना हो जाएगा? तीन, तैंतीस पचहत्तर। ऐसे करके निकालना है। सोलह का घन बताते हैं, इसको हम रफ करते हैं, रेविड फायर। अब जल्दी जल्दी आपको सिखाते हैं क्योंकि आपने ट्रिक समझ ली है, ट्रिक समझ ली है तो हम सिखाते हैं। और अपने आप करना, कुछ संख्या लेके अपने आप करना। भाई तीन डंडे ध्यान रखना, क्या ध्यान रखना? तीन डंडे, एक दो तीन डंडे ध्यान रखना है। पहले अंक का घन यहाँ पे लिखना है, तीन सौ तैंतालीस होता है, सात का क्यूब कितना होता है? तीन सौ तैंतालीस होता है। फिर इसके बाद में आपको यहाँ पर इसका घन लिखना है, हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद वन का स्क्वायर करके सात में गुणा करना, सात आएगा। फिर सात का वर्ग करके एक में गुणा करना, उनचास आएगा। फिर बीच वाले का डबल करके लिखना पड़ता है, चौदह, सात दूनी चौदह, दो का गुणा कर दो, दो नेम अठारह, दो चाकू आठ एक नौ, दो नेम अठारह, दो चाकू आठ एक नौ। अब एक एक अंक करके आपको लिखना है, तो यहाँ से तीन उठा लिया, अब जो बचा यहाँ पे लिख दो चौंतीस। अब जोड़ो नौ चार तेरह और तेरह आठ इक्कीस, ठीक है, दो हासिल में लगाए, यहीं पे प्लस करेंगे, तीन चार सात, तीन चार सात, सात नौ सोलह, सोलह और दो अठारह, यहाँ पे दे दो अठारह, ठीक है। एक अंक लिखने के बाद जो बचेगा यहाँ पे देना है। अब प्लस कर, कर लो इनको, आठ सात पंद्रह और पंद्रह चार उन्नीस, ठीक है, पंद्रह चार उन्नीस, एक हासिल मिला, एक हासिल मिला। अब आपको एक हासिल जोड़ना है, कैसे? एक और एक दो और एक तीन, तीन यहाँ पे लिखना है, तो तीन और एक चार, तो उनचास सौ तेरह सत्रह का घन आएगा।
उनचास सौ तेरह सत्रह का घन आएगा। ठीक है, अब इस, इसको हम रफ करते हैं, ऐसे ही संख्याएँ और ले लेके आपको करना है, आंसर सेम मिलेगा, आंसर सेम मिलेगा, जो बेसिक से लगाओगे वही ये ट्रिक से निकलेगा। प्रश्न नंबर छः देखिए, इन प्रश्नों को ऐसे करके लगा देंगे, ऐसे ऐसे करके। लाइक करते रहिए, लाइक करते रहिए और शेयर करते रहिए। इसको हटाते हैं, प्रश्न नंबर छः की है बारी, अब नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। तो यहाँ पे डालते हैं प्रश्न नंबर छः। लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और साथियों को जोड़ते रहिए, साथियों को जोड़ते रहिए। बताइए कि wifi success classes पर इलेवेंथ मैथ कंप्लीट करवाई जाएगी, ए टू जेड, प्रश्न, उदाहरण और बेसिक। इतना तो आपको पता ही चल गया कि पढ़ाने का तरीका यही सबसे बेस्ट है। ऐसे ही आपको तैयार करना जैसे पढ़ाते हैं। गणित में सौ में से सौ ही आएंगे, गारंटीड है, मोहर लग, लगाते हैं। वो टीचर नहीं है जो किताबी ज्ञान देते हैं। मैंने कभी भी किताबी ज्ञान नहीं दिया है। किताबी ज्ञान कौन देता है? जो पचास रुपए का टीचर होता है ना, वही किताबी ज्ञान देता है। मैंने कभी किताबी ज्ञान नहीं दिया है, अपने पास से ही आपको बताया। ऐसे ऐसे रूल बताए जो बुक में नहीं है। तो प्रश्न नंबर छः की है बारी, नहीं करेंगे उसके साथ यारी। यहाँ पे लिखा आर दिया गया है, द्वारा परिभाषित संबंध आर के प्रांत परिसर ज्ञात कीजिए। तो इजी तरीके से निकाल सकते हो, क्योंकि पिछली क्लास में आपने सीखा था प्रांत और परिसर। देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको लिखना है दिया है, दिया है आर बराबर एक्स कामा एक्स प्लस का फाइव, फिर such that x belongs to zero से लेके कहाँ तक गया है, पाँच तक गया है, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, आराम से लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो से लेके चल रहे हैं, हर लाइन में आपको बताएंगे कि क्या मैंने किया। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों ये एक्स का मान है, एक्स का मान है, इसमें रखना है, इसमें रखोगे तुरंत युग्म मिल जाएंगे, जब युग्म मिल जाएंगे तुरंत हम प्रांत और परिसर बता देंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों जो एक्स के मान आपको लेना है वो ये लेना है, क्योंकि यहाँ पे लिखा बिलोंग्स टू, बिलोंग्स टू का मतलब क्या होता है, हम पहले भी पार्ट एक में आपको सिखा चुके हैं बिलोंग्स टू का मतलब क्या होता है। जो भी यहाँ पे हो, हाथी बंदर घोड़ा, वो मझले कोष्टक में होना चाहिए। बिलोंग्स टू का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर जो भी हो, पहले जो भी हो हाथी बंदर घोड़ा, बाद वाले समुच्चय के अंदर होना चाहिए। जब ये इसके अंदर है, यक्स जो है इसके अंदर नहीं है, तो हमें मान लेना पड़ेंगे। मान ये हमने बताया है संख्यात्मक रूप में, संख्यात्मक रूप में मतलब संख्याओं में आपको सिखाया है। और यहाँ पर बोला है कि यक्स जो है, बोला है, बोला है प्रश्न ने कि यक्स जो है मझले कोष्टक के अंदर है, मझले कोष्टक के अंदर है, तो इसका मीन्स है ये यक्स के मान हैं, ये यक्स के मान हैं। वैसे तो हमने संख्यात्मक रूप में ऐसे सिखाया है। लेकिन जब यक्स, जैसे आप बोलोगे सर इसमें यक्स तो नहीं है मझले कोष्टक के अंदर, तभी तो कह रहे हैं मझले कोष्टक के अंदर नहीं है वो, तभी तो कह रहे हैं ये जो जितने मान हैं वो यक्स के हैं, जितने मान हैं वो यक्स के हैं। अब क्या करेंगे, हम यक्स लिख लेते हैं यहाँ पे जीरो एक दो तीन चार पाँच, जीरो से लेके कहाँ तक गया है, पाँच तक गया है भाई, देख लो एक दो तीन चार पाँच। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, ये यक्स के मान उठा उठा के यहाँ पे लिखना है, तो ये लिख जाएगा रोस्टर रूप में लिख जाएगा। देखो कैसे, जब जीरो रखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे तो जीरो आएगा, यहाँ पे जीरो प्लस पाँच पाँच हुआ भाई, जीरो प्लस पाँच पाँच ही तो होगा। अब वन यहाँ पे रखो, जैसे ही वन रखा, यहाँ दोनों जगह रखो वन, यहाँ पे वन रखो, वन और फाइव सिक्स हुआ, मतलब एक और पाँच छः हुआ, ठीक है। अब आपको दो यहाँ पे रखना है, दो जगह दो रखा, यहाँ पे दो रखो, दो और पाँच, दो पाँच सात, ठीक है, दो पाँच सात। अब इसके बाद तीन रखो दो जगह, तीन और यहाँ पे तीन पाँच आठ हो जाएगा। फिर आप चार रखोगे यहाँ पे, यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये तो चार ऐसे लिख दिया, यहाँ पे चार और पाँच नौ होगा, नौ होगा भाई, नौ होगा, चार और पाँच नौ। अब आपको पाँच रखना है, पाँच पाँच यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ वाला ये देखिए पाँच और पाँच दस। इतना क्लियर हुआ। एक बार फिर बताते हैं, जब आपने जीरो रखा तो जीरो का पाँच मिला, वन रखा दो जगह तो वन कामा यहाँ पे जुड़ेगा छः, पाँच जोड़ना है, बाद वाले में पाँच जोड़ना है, जैसे दो है, दो यहाँ पे रखा, दो रखा, बाद में पाँच जोड़ना है, दो पाँच सात हुआ, तीन रखा, तीन, तीन रखा और तीन में पाँच जोड़ो आठ हुआ, फिर चार रखो, चार में पाँच जोड़ो नौ हुआ, फिर पाँच रखो, पाँच में पाँच जोड़ो दस हुआ। अब आराम से जो आगे वाले होते हैं, आगे वाले वो प्रांत होते हैं। देखो कैसे, आर का प्रांत, आर का प्रांत, जो आगे वाले होते हैं, आगे वाले ये वाले, वो क्या होते हैं, प्रांत होते हैं। लिख लो जीरो, फिर एक दो तीन चार पाँच, आगे वाले प्रांत होते हैं। देखो जीरो एक दो तीन चार पाँच, आगे वाले प्रांत होते हैं और बाद वाले क्या होते हैं, परिसर होते हैं। तो आर का परिसर, आर का परिसर, बाद वाले देखो, बाद वाले देखो, बाद वाले देखो, बाद वाले भाई क्या है, पाँच है, फिर छः है, फिर उसके बाद सात है, फिर आठ है, फिर नौ है, फिर दस है। एक बार फिर रिपीट करते हैं, बाद वाला पाँच, बाद वाला छः, पाँच छः हो गया, फिर सात आठ, सात आठ हो गया, नौ दस हो गया। तो ऐसे करके आपको प्रांत और परिसर निकालना है। ध्यान रखना, जब आर रोस्टर रूप में मिल जाए, युग्म में मिल जाए, तब आगे वाले जो होते हैं वो प्रांत होते हैं और बाद में जो लिखा होता है वो परिसर होता है भाई। अब इसको हम रफ करते हैं, समझ में आ गया होगा, नोट कर लो, नोट कर लो, लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, लाइक करते रहो, दबा दबा के लाइक करो भाई, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, विद्यार्थियों को जोड़िए, विद्यार्थियों को जोड़िए। अब देखिए सात, सात, इसको हम रफ करेंगे, सातवां देखिए ये हो गया, ठीक है।
नोट करते रहिए, नोट करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, नोट करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। सातवें में देखना है आपको क्या कहा गया है। तो सात नंबर में बोला गया है संबंध आर जो है ये दिया गया है रोस्टर रूप में लिखिए, रोस्टर रूप में। प्रश्न नंबर छः में जैसे आर निकाला था वैसे निकालना है। तो पहले आर आर लिख लो, पहले क्या करो आर लिख लो। आर जो दिया गया है, ये जो दिया गया है मेरे प्यारे बच्चों, किस विधि में दिया गया है बताइए। ये जो आर दिया गया किस विधि में दिया गया है? प्रतीकात्मक, प्रतीकात्मक विधि में दिया गया है। पार्ट एक अगर आपने नहीं पढ़ा, पहले पार्ट एक पढ़िए, लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में पार्ट एक का, और वन बाय वन क्लास लीजिए, पार्ट एक कंप्लीट करिए, फिर उसके बाद पार्ट दो पढ़िए, तब समझ में आएगा। अगर पार्ट एक आपने नहीं तैयार किया तो पार्ट दो में दिक्कत आएगी, दिक्कत आएगी, क्योंकि ये प्रतीकात्मक विधि जो है पार्ट एक में है, समझ रहे हो। तो सच दैट जब भी दिख जाए तो प्रतीकात्मक विधि, और कामा लगा लगा के लिखा हो तो सारणी विधि। तो ये प्रतीकात्मक विधि है, किसमें चेंज करना है? रोस्टर रूम में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे x comma x cube, x comma x cube, ठीक है। फिर उसके बाद सच दैट एक्स संख्या, एक्स संख्या दस से कम, दस से कम एक अभाज्य संख्या है, एक अभाज्य संख्या है। पहले तो इतना हमने नोट किया, पहले इतना हमने नोट किया, अभाज्य संख्या है, ठीक है। तो शर्त देखो दस से कम बोला है, अभाज्य संख्याएँ, तो अभाज्य संख्याएँ तो पता है, अभाज्य संख्याएँ क्या होती हैं? जो वन से कटें, स्वयं से कटें, किसी और से ना कटें, वो क्या होती हैं? अभाज्य संख्याएँ होती हैं। लेकिन दस से छोटी लेना है, तो यक्स का मान यहाँ पे हमें पता करना है, फिर यहाँ पे रख देना है, रोस्टर रूम में निकल आएगा। तो दस से छोटा पहला तो दो ही होता है, हर बच्चे को पता है अभाज्य संख्या सबसे पहले दो, दो से स्टार्ट करते हैं, फिर दो के बाद तीन, हमने बताया जो स्वयं से कटे, वन से कटे, किसी और से ना कटे, तो दो तीन पाँच, फिर छः नहीं, छः नहीं लेंगे क्योंकि छः दो से भी कटेगा और छः तीन से भी कटेगा। तो हमने क्या बताया, किसी और से ना कटे, कोई संख्या किसी और संख्या से ना कटे, ये कट रहा है छः इसलिए छोड़ दिया। फिर उसके बाद सात, सात के बाद आठ है, छोड़ दो, दो से भी कटेगा, चार से भी कटेगा, किसी और से ना कटे, कोई भी संख्या किसी और से अगर कट रही है उसको छोड़ देना है। आठ, नौ को छोड़ दो क्योंकि नौ जो है तीन से कट रहा है, किसी और संख्या से कट रहा है तो ये अभाज्य संख्या नहीं है। बस दस से छोटा ही हमको लेना है, दस से छोटा ही हमको लेना है, ये क्लियर हुआ, दस से छोटा, ठीक है। अब ये <coughs> यक्स के मान आपको वन बाय वन रख देना है। तो जैसे ही हम रखेंगे जो आंसर निकलेगा वो किसमें निकलेगा, रोस्टर, रोस्टर रूप में, ठीक है। ये रोस्टर जो है इंग्लिश वर्ड है, सारणी विधि का इंग्लिश वर्ड है रोस्टर रूप। तो आर बराबर देखिए जब हम रखेंगे दो, दो, दो की घातें तीन आठ हुआ, ठीक है। तीन रखो यहाँ पे, तीन की घातें तीन सत्ताईस हुआ, रखते रहिए रखते रहिए, दो तीन फिर पाँच, पाँच रखिए, तो यहाँ पे पाँच रखा, पाँच की घातें तीन एक सौ पच्चीस, पाँच की घातें तीन एक सौ पच्चीस, ठीक है। फिर उसके बाद सात रखिए, सात, तो सात यहाँ पे रखेंगे, सात की घातें तीन तीन सौ तैंतालीस, सात की घातें तीन तीन सौ तैंतालीस हुआ। तो मेरे प्यारे बच्चों कितने योग बने, एक दो तीन चार योग बने। तो हमसे क्या मांगा गया, रोस्टर रूप मांगा गया है, यही रोस्टर रूप है। केवल और केवल आपको ये समझना है यक्स का मान। फिर एक बार रिपीट कर देते हैं, यक्स जो है, ये वाला यक्स जो है संख्या दस से कम एक अभाज्य संख्या है। तो अभाज्य संख्या दो से स्टार्ट होती है, फिर तीन, तीन के बाद चार नहीं लेंगे क्योंकि चार दो से कट रहा है, तो अन्य संख्या से अगर कट रहा है उसे छोड़ना है, वो अभाज्य संख्या नहीं होती है। फिर तीन, तीन के बाद चार समझ में आ गया, पाँच ले लिया क्योंकि पाँच जो है स्वयं से कटेगी, वन से कटेगी, किसी और संख्या से नहीं कटेगी, तभी हमने लिया है पाँच। पाँच के बाद छः छोड़ दिया क्योंकि दो से भी कट रहा था, तीन से भी कट रहा था। छः के बाद सात लिया, ठीक है, और आपको पता है सात के बाद आठ होता है, आठ छोड़ दिया क्योंकि किसी और संख्या से कट रहा है, नौ भी छोड़ दिया, और इसने बोला दस से कम लेना, तो दो तीन, दो तीन पाँच सात, ठीक है। यही समझ लेना है, अगर ये समझ गए तभी आप बता सकते हो रोस्टर रूम में। ये हो गया। अब आठ देखिए, प्रश्न नंबर आठ, संबंधों की संख्या मांगी गई है, आराम से बता सकते हो, फार्मूला याद है। पिछली क्लास में हमने फार्मूला आपको बताया था ना, बेसिक जब प्रश्नावली 2.2 का पढ़ाया था मेरे प्यारे बच्चों, प्रश्नावली 2.2 का जब बेसिक पढ़ाया तब हमने दो समुच्चय में संबंधों की संख्या बताई थी, बताई थी। तो फार्मूला याद है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप तुरंत ही देख के ही आंसर बता दोगे। तो यहाँ पे आठ है ना, दिए गए समुच्चय लिख लो, क्या लिख लो, दिए गए समुच्चय। सबसे पहले आपको दिए गए समुच्चय लिखना है, क्या लिखना है, दिए गए समुच्चय। सबसे पहले क्या लिखना है, समुच्चय लिखना है। ए बराबर एक्स वाई जेड, ठीक है, ए लिख लिया। फिर आपको बी लिखना है, कितना है, बारह। देखो ए लिखा, एक्स वाई जेड बी लिखा, एक कमा दो, ठीक है। यहाँ से आप यम पता कर लो, यम बराबर, यम का मतलब होता है अवयवों की संख्या, तो एक दो तीन, यहाँ पे हमने तीन लिखा। यहाँ पर आपको एन बता देना है, क्योंकि फार्मूला होता है टू की पावर एम एन, यही होता है। यहाँ पे बताओ कितने हैं, दो हैं। अब लगाओ फार्मूला, ए से बी में संबंधों की संख्या, यहाँ पे लिखते हैं ए से बी में समुच्चय, समुच्चय ए से बी में संबंधों की संख्या, संबंधों की संख्या, लगाओ फार्मूला उड़ाओ गर्दा। My dear student, my dear student, लगाओ फार्मूला उड़ाओ गर्दा। तो दो की घात तीन गुणे दो, यम का मान रख दिया तीन और एन का मान दो, दो की पावर छः, तो कितना होगा, दो की पावर पाँच का होता है बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ, ठीक है। दो की घात छः चाहो तो ऐसे कर लो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ। अगर दो की घातें पाँच आपको पता है, अलग से, अलग से आपको और सीखना है, दो की घातें पाँच बत्तीस होता है और दो की घातें दस होता है दस चौबीस, दस चौबीस, ये अलग से सीखो भाई, मतलब बार बार ये कैलकुलेशन मिलती रहती है, तो बार बार मिलती रहती है, इसलिए इसको आपको समझ, समझना है कि दो की घातें पाँच बत्तीस होता है, दो की घातें दस, दस चौबीस होता है, ठीक है। तो ये हो गया। अगला देखो नौ, नौ देखिए, नौ, नौ में क्या लिखा है पढ़िए, इसको हम रफ करते हैं, नोट करिए, नोट करिए। प्रश्न नंबर नौ की है बारी, नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। लाइक करते रहिए, लाइक करते रहिए, विद्यार्थियों को जोड़ते रहिए, लाइक करते रहिए, विद्यार्थियों को जोड़ते रहिए। रैपिड फायर क्लास चल रही है, रैपिड फायर। तो यहाँ पर क्या करेंगे, नौ नंबर डालते हैं, नौ नंबर। My dear student लिखा है, मान लीजिए कि आर जेड पर आर इतना है, पूर्णांक द्वारा परिभाषित संबंध। फिर आगे लिखा है आर के प्रांत और परिसर ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले संबंध लिख लेते हैं, आर दिया है, सबसे पहले क्या लिखो, संबंध लिख लो। My dear student सबसे पहले क्या लिख लो, संबंध लिख लो आर। तो यहाँ पे लिखा है A comma B such that A comma B belong करेगा जेड में, फिर कामा ए माइनस बी एक पूर्णांक है, एक क्या है, पूर्णांक है। ए कामा बी क्या है, एक पूर्णांक है, यही बोला है, ठीक है। तो हमें ये शर्त दी गई है ए माइनस बी, तो ए माइनस बी से हम क्या करेंगे, युग्म बनाएंगे। जब युग्म बना लेंगे तभी तो प्रांत और परिसर निकलेंगे। तो देखो भाई, पूर्णांक का मतलब होता है आई, पूर्णांक का मतलब क्या होता है आई। तो आई तो आपको पता ही है, जीरो के राइट चलते हैं प्लस की ओर और जीरो के लेफ्ट चलते हैं माइनस की ओर। जीरो के राइट चलेंगे प्लस की ओर, जीरो के लेफ्ट चलेंगे माइनस की ओर। तो ये यहाँ से आपको ए और बी के मान लेना है, क्योंकि ए और बी जेड में है, तो आई को या करके जेड भी लिखा जाता है, मतलब इंटीजर पूर्णांक को आई से या फिर जेड से लिखा जाता है। तो ए और बी यहाँ से आपको लेना है और यहाँ पर आपको रखना है यहाँ पर। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर ए का मान वन लिया और बी का मान हमने माइनस वन लिया, ए का मान वन लिया, बी का मान माइनस वन लिया, यहाँ पे रखेंगे तो कितना मिलेगा बताइए, वन प्लस वन दो मिला, दो किसमें बिलोंग करेगा, आई में करेगा, जेड में। तो कुछ भी रखो जो निकलेगा वो आई में बिलोंग करेगा। चाहे आप ए का मान पाँच ले लीजिए और बी का मान तीन ले लीजिए। ए माइनस बी कहता है एक पूर्णांक है, तो ए माइनस बी एक पूर्णांक है, देखें पूर्णांक निकलेगा, पाँच माइनस तीन दो हुआ, क्या है ये पूर्णांक है। यही बोला है उसने कि A minus B, A minus B एक पूर्णांक है, जब ए माइनस बी निकालोगे तो एक पूर्णांक ही निकलना चाहिए। तो ये दो पूर्णांक है और ये जो निकला था यहाँ पर, यहाँ पर ए माइनस बी, ए का मान वन लिया था और बी का मान माइनस वन, तो मेरे प्यारे बच्चों ये भी पूर्णांक ही निकला था, मतलब बिलोंग टू आई, ठीक है। तो कहने मतलब है आप कुछ भी ले लो ए और बी का मान, क्या मिलेगा, पूर्णांक ही मिलेगा, मतलब जेड ही आपको मिलेगा। तो इसीलिए डायरेक्ट आपको लिख देना है प्रांत जेड होगा और परिसर भी जेड होगा, क्योंकि पूरे पूरे आपको मिल जाएंगे। जब युग्म बनाओगे आगे वाले यही सब रहेंगे और परिसर जब निकालोगे तो युग्म के बाद वाले लिखे जाते हैं, युग्म के बाद वाले, तो बाद में यही सब आपको मिलेंगे, यही सब आपको मिलेंगे बाद, युग्म के बाद भी और युग्म के युग, युग्म में जो बाद में होता ना उसी से परिसर निकालते हैं, पहले लिखा होता उसी से प्रांत निकालते हैं, ठीक है। तो हम कहना ये चाहते हैं कि मेरे प्यारे बच्चों युग्म ना बनाओ, युग्म बनेंगे इनफाइनाइट, युग्म बनेंगे infinite, dot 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 dot. तो इसीलिए जब भी आपको ए माइनस बी दिख जाए और आर का प्रांत पूछ दे, आर का प्रांत, तो मेरे प्यारे बच्चों जेड लिख देना, पूरा पूरा मिलेगा भाई। जैसे युग्म बनाओगे, युग्म बनाओगे जीरो कामा एक मिला, माइनस वन कामा टू मिला, तो कितने भी बनाओगे ऐसे डॉट डॉट, तो आगे वाले जो मिलेंगे युग्म में वो पूरे पूरे यही मिलेंगे, ठीक है। तो युग्म इसलिए नहीं बना रहे हैं क्योंकि इनफाइनाइट बनेंगे युग्म, डॉट डॉट डॉट, ऐसे कितने बनाओगे टाइम लगेगा। तो आपको सीख लेना है जो आगे वाले जो भी आपको मिलेंगे वो पूरे पूरे जेड ही होंगे। तो जेड क्या है, ये यही सब मिलेगा, तो इसीलिए लिख दो, डायरेक्ट लिखो आर का परिसर, आर का परिसर, परिसर भी यही रहेगा। युग्म जब बनाओगे मेरे प्यारे बच्चों बाद, बाद वाला चाहिए होता है, ठीक है, तो ऐसे करके आपको मिलेगा, ठीक है, ऐसे करके फाइव का माइनस वन, तो बाद में जो होता ना, बाद में उसी से परिसर लिखा जाता, तो बाद में यही आपको मिलेगा, यही मिलेगा, तो इसीलिए हम जेड डायरेक्ट हमने लिख दिया। युग्म ना बनाओ क्योंकि इनफाइनाइट युग्म बनेंगे, टाइम लगेगा ना, इसलिए युग्म नहीं बनाएंगे।
तो इत, ये क्लियर हो गया ना। जब भी आपको ऐसा दिख जाए A minus B X minus B, ऐसा कहीं दिख जाए, अगर प्रांत पूछे जेड लिख देना है, परिसर पूछे जेड लिख देना है, ठीक है। ये हो गया भाई। अब उदाहरण नेक्स्ट कौन सा है, सात, पहला ही उदाहरण है इसका, इस प्रश्नावली का पहला ही उदाहरण है। अब इसको रफ करते हैं, उदाहरण सात की है, बारी नहीं करेंगे, उसके साथ कोई आ रही। तो यहाँ पर साफ साफ कहा है कि ए दिया गया है और आर दिया गया है, संबंधों की संख्या संबंध परिभाषित कीजिए, मतलब नंबर एक में तीर आरेख द्वारा, नंबर दो में प्रांत, सह प्रांत और परिसर, ठीक है, ये तो सिंपल है भाई, प्रांत, परिसर और सह प्रांत दूसरे वाले में पूछा गया है, और तीर आरेख बेसिक में हमने आपको पढ़ाया था, बेसिक में पढ़ाया था तीर आरेख, वही आपको बनाना है डायग्राम। तो सबसे पहले आपको दिया गया समुच्चय लिखना है, या केवल दिया है लिख दो। ए बराबर एक से लेकर कहाँ तक गया है, छः तक, एक दो तीन चार पाँच छः, एक से छः तक गया है। फिर आर बोला है उसने एक्स का वाई सच दैट वाई बराबर एक्स प्लस वन, वाई बराबर एक्स प्लस वन, और यहाँ पे लिख दो जहाँ जहाँ एक्स कमा वाई बिलोंग करेगा किसमें, ए में, ठीक है, क्योंकि एक समुच्चय है ना, एक समुच्चय है तो दोनों चर एक ही में बिलोंग करेंगे। अगर ए और बी समुच्चय दे देता, ए और बी, तो एक्स बिलोंग करता है ए में और वाई बिलोंग करता है बी में। इतना ध्यान रखना, अगर दो समुच्चय हैं, अगर दो समुच्चय हैं तो एक्स करेगा ए में बिलोंग और वाई करेगा बी में बिलोंग। अगर एक ही समुच्चय है, एक ही समुच्चय है तो दोनों चर एक ही में बिलोंग करते हैं, एक में बिलोंग करेंगे एक समुच्चय में, ठीक है। तो अब आराम से आप पहले इसको रोस्टर रूम में बनाइए, उसके बाद हम पहला पार्ट और दूसरा पार्ट बता पाएंगे। तो रोस्टर रूप का मतलब ये है मेरे प्यारे बच्चों कि यक्स और वाई का मान लेना है ए से, क्योंकि एक्स वाई ए, ए में बिलोंग कर रहे हैं, तो एक्स वाई का मान ए से आपको लेना है। तो एक्स का मान अगर हमने वन लिया, यहाँ पे रखना, इस शर्त में रखना, एक्स का मान अगर वन लिया तो यहाँ पे रखो वाई का मान कितना मिलेगा, दो, क्योंकि वन और वन प्लस करेंगे दो हुआ। तो एक्स का मान जब एक लिया तो वाई का मान ये दो मिला, वाई का मान कैसे मिला, दो। ये ध्यान रखना है जो वाई निकले वो ए में ही बिलोंग करना चाहिए, ए में बिलोंग कर रहा है तो हम दो लेंगे, अगर ए में बिलोंग नहीं करता तो छोड़ देते हैं, ठीक है। जब हम रखेंगे दो, एक्स का मान हमने कितना लिया दो, एक्स का मान लिया दो, यहाँ पे रखो, वाई का मान कितना मिलेगा तीन, तो वाई का मान ये तीन भी ए में है, देखो तीन भी ए में है, तो इस कहने मतलब है तीन लिया जाएगा, ठीक है। अब तीन एक्स का मान ले लो, जैसे ही हमने तीन लिया और यहाँ पे रखा, वाई का मान कितना मिलेगा चार, ठीक है। ये चार बताइए, ये चार ए में है, है चार है, ठीक है। जब हम एक्स का मान चार लेंगे, यहाँ पे रखेंगे वाई का मान कितना मिलेगा, पाँच मिलेगा। ये पाँच बताइए, पाँच ए में है, है, ठीक है, तो पाँच लिया जाएगा। जैसे ही हम पाँच रखेंगे तो यहाँ पे पाँच और एक छः, बाई का मान कितना मिला, बाई का मान पाँच और एक छः, बाई का मान छः। अब बताइए छः ए में है, है, ठीक है, तो छः लिया जाएगा। जैसे ही हम छः रखेंगे, जैसे ही छः रखेंगे एक्स का मान, तो बाई का मान कितना मिला, छः और एक सात, तो ये सात ए में नहीं है, ये सात मेरे प्यारे बच्चों ए में नहीं है, देखो ए में नहीं है तो इसलिए इसको नहीं लिया जाएगा। मतलब वही लेना है, बाई का मान वही लेना है जो समुच्चय में है, ठीक है, और वही आपको युग्म भी लिखना है। अगर बाई का मान ना मिले ए में तो वो युग्म छोड़ देना है, तो ये वाला छोड़ा जाएगा, ये युग्म छोड़ा जाएगा, पाँच कामा छः तक रहेगा, पाँच कामा छः तक रहेगा, ठीक है। ये रोस्टर रूम में आ गया। अब इसके बाद में आप तीर आरेख से इसे दिखा सकते हो। लिखा है इस संबंध को एक तीर आरेख द्वारा दर्शाइए। तो नंबर फर्स्ट में उसने बोला है तीर आरेख, फटाफट फटाफट तीर आरेख बताइए। Rapid fire, rapid fire, like करते रहिए, शेयर करते रहिए। तीर आरेख हमें दिखाना है। देखिए तीर आरेख मेरे प्यारे बच्चों, तीर आरेख हम दिखाते हैं। समुच्चय एक ही है तो ए लिखो और यहाँ पर भी ए लिखो, ये हो जाएगा आर. आर का मतलब क्या होता है कि ए से ए में दो सम दो समुच्चय के बीच में संबंध होता है आर, ठीक है। अब ए रख लो पूरा पूरा, कितना, एक से लेके छः तक, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें भी लिखो क्योंकि ए यहाँ पर भी है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, इतना क्लियर हुआ, इतना क्लियर हुआ। अब आपको तीर लगाना, कैसे लगाना है, एक का प्रतिबिंब दो है, एक का प्रतिबिंब दो है तो एक का प्रतिबिंब दो है तो ऐसे तीर देना है। फिर यहाँ पे देखिए दो का प्रतिबिंब क्या है, दो का प्रतिबिंब, ये प्रतिबिंब होता है दो का प्रतिबिंब, तो दो का प्रतिबिंब तीन है। अब आपके दिमाग में ये आया है कि सर दो का प्रतिबिंब तीन है तो तीन का क्या होगा, तीन का, तीन का मेरे प्यारे बच्चों पूर्व प्रतिबिंब होता है। क्या होता है, पूर्व प्रतिबिंब, ये ध्यान रखना है। अगर हम इधर से चलेंगे तो प्रतिबिंब बनता है और पीछे से आगे आते हैं तो पूर्व प्रतिबिंब बनेगा। तो तीन का दो पूर्व प्रतिबिंब है और दो का तीन क्या है, प्रतिबिंब है, ठीक है। तो इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, पूर्व प्रतिबिंब की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इसीलिए इसे हटा दो, हमें प्रतिबिंब की जरूरत पड़ेगी। तो दो का तीन प्रतिबिंब है तो दो का तीन पे तीर लगा दिया। अब यहाँ पे देखिए तीन का प्रतिबिंब, तीन का प्रतिबिंब चार है तो तीन का हमने चार लगा दिया। फिर आगे देखो चार का कितना है, पाँच है, हमने लगा दिया। पाँच का कितना है, छः है, हमने लगा दिया, ठीक है। ये बन गया तीर आरेख, ठीक है। पहला पार्ट हो गया मेरे प्यारे बच्चों, पहला पार्ट हो गया। अब सेकंड पार्ट में क्या पूछा है फटाफट बता दो, क्योंकि हमसे प्रांत और परिसर ही पूछा है और सह प्रांत पूछा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, हमने आपको सह प्रांत के बारे में बताया था कि सह प्रांत तभी आप निकाल सकते हो जब मेरे पास क्या हो, डायग्राम होना चाहिए। प्रांत और परिसर हर तरीके से निकाल सकते हो, लेकिन सह प्रांत केवल और केवल डायग्राम जब है तभी निकाल सकते हो, ठीक है। तो सेकंड वाले पार्ट में बोला गया है आर का प्रांत। सेकंड वाले पार्ट में क्या बोला, आर का प्रांत। तो प्रांत चाहे आप यहाँ से लिख लो, चाहे पहले वाले गोले से लिख लो, क्योंकि प्रांत जो होता है यक्स के सभी संभव मान को बोलते हैं। तो आगे जो यहाँ पे लिखे हैं वो यक्स के मान हैं, चाहे यहाँ पे देख लो जो आगे लिखे होते हैं वो यक्स के मान होते हैं। तो यक्स के सभी संभव मानों को क्या बोलते हैं, प्रांत बोलते हैं। तो यहाँ से लिख लो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ से लिख लो एक दो तीन चार पाँच। हमने आपको बताया कि प्रांत और परिसर हर तरीके से आप बता सकते हो, प्रांत और परिसर हर तरीके से आप बता सकते हो, चाहे इससे बताओ चाहे इससे बताओ, लेकिन सह प्रांत केवल और केवल डायग्राम से निकलता है, सह प्रांत इससे नहीं निकलता है, ठीक है। तो समझ में आ गया, एक दो तीन चार पाँच, यक्स के सभी संभव मानों क्या बोलते हैं, आर का प्रांत बोलते हैं, लिख दिया। चाहे यहाँ से देख लो, जिसका प्रतिबिंब है वही लिखना है, जिसका प्रतिबिंब है, देखो एक दो तीन चार पाँच, ये छः है, छः इसमें नहीं लिखा जाएगा क्योंकि छः का प्रतिबिंब है ही नहीं, जिसका प्रतिबिंब है वही आपको लेना है। तो वन का प्रतिबिंब है इसीलिए वन लेना है। अगर इससे डायग्राम से अगर प्रांत निकाल रहे हो तो जिसका प्रतिबिंब है वही लेना है, तो वन का है तो इसीलिए वन लिख लिया, दो का तीन है इसीलिए दो लिख लिया, तीन का भी प्रतिबिंब है तो तीन लिख लिया, चार का भी प्रतिबिंब है चार लिख लिया, जिसका प्रतिबिंब है वो लिखो, जिसका नहीं है उसे छोड़ दो। तो छः का प्रतिबिंब नहीं है तो इसीलिए इसमें छः नहीं लिखा गया। अब इसके बाद में क्या मांगा गया है, आर का परिसर, क्या मांगा गया, आर का परिसर मांगा गया। तो आर का परिसर मांगा गया है भाई साहब, आर का परिसर मांगा गया है तो बाद वाले जो होते हैं मान उनको लिखा जाता है, क्योंकि वाई के सभी संभव मानों को आर का परिसर बोलते हैं। तो यहाँ पर दो है, बाद में देखो दो है, फिर बाद में तीन है, फिर चार है, चार के बाद में देखो पाँच है, पाँच के बाद में क्या है, छः है। तो दो तीन चार पाँच छः ऐसे लिखना है। अगर यहाँ से लिखना है तो, अगर यहाँ से लिखना है, यहाँ से डायग्राम से परिसर, तो बाद वाले में देखना पड़ते हैं, बाद वाले में मान जो होते हैं बाई के बाद वाले में देखना पड़ते हैं।
जो बाई के सभी संभव मान होते हैं वही तो होता है आर का परिसर। यहाँ से देखिए वही लेना है जिसका प्रतिबिंब बना है। देखो दो तीर लगा है, कहने मतलब ऐसे समझो जिसमें तीर लगा वही लेना है। दो पे तीर लगा है लिख लो, तीन पे तीर लगा है लिख लो, चार पे तीर, सब पे तीर लगा है केवल एक को छोड़ के। तो एक को छोड़ के इसमें एक नहीं लिखा गया। जिस पर तीर नहीं है, जिस, जिसमें तीर नहीं है या जिस पर तीर नहीं है उसे छोड़ना है, बाकी तीर वाले आपको लेना ही लेना है। तो क्या बोलेंगे, आर का परिसर। अगर आप डायग्राम से निकालो तो ये ध्यान रखना जिसमें तीर है वही लिखना है, अगर इससे निकालोगे तो बाद वाले जो होते हैं वही परिसर होते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें किसकी, सह प्रांत की, तो सह प्रांत में क्या होता है, कुछ देखा दाखी नहीं होता है, बाद वाले गोले में जो भी है वो लिख लो, बाद वाले गोले में जो भी है उसको लिख लो। तो कहाँ पे लिखते हैं, यहाँ पे लिख दें, ठीक है। तो देखो काम करेगा आर का सह प्रांत, आर का सह प्रांत, तो बाद वाले गोले में जो भी है सबको लिखना है। यहाँ पे प्रतिबिंब या पूर्व प्रतिबिंब नहीं देखा जाता है, नहीं देखा जाता है, बाद वाले गोले में जो भी है लिख लो भाई, सह प्रांत होता है। तो एक से लेके कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक से लेके छः तक है, ठीक है, एक से लेके छः तक। तो ऐसे करके सह प्रांत बताया जाता है, और सह प्रांत केवल और केवल डायग्राम से निकाल सकते हो और किसी से नहीं निकाल सकते हो। तो मेरे प्यारे बच्चों ये हो गया, कंप्लीट करो उदाहरण सात। उदाहरण आठ की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, इसको रफ करते हैं। उदाहरण आठ पे, उदाहरण आठ पे जाकर उसको रैपिड फायर करते हैं। तो उदाहरण आठ पढ़ लो, पढ़ लो, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। ऐसी क्लास आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी भाई, दो दो तीन तीन तरीके बताते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, आठ। यहाँ पे बोला गया आकृति दो दशमलव छः छाप लो पहले, आकृति क्या छाप लो, दो दशमलव छः छाप लो। आकृति सबसे पहले दो दशमलव छः छाप लो। यहाँ पे पी है, यहाँ पे क्यू है, पी क्यू के बीच में आर, ठीक है। फिर क्या बोला है, नौ चार पच्चीस, नौ चार फिर पच्चीस, फिर बाद वाले पाँच तीन दो एक, पाँच तीन दो एक, पाँच तीन दो एक, फिर माइनस दो तीन पाँच, माइनस दो माइनस तीन माइनस पाँच। तो इसने बोला नौ जो जाएगा तीन में जाएगा और माइनस तीन में जाएगा, यही बोला। नौ किसमें जाएगा, तीन में जाएगा, माइनस तीन में जाएगा, मतलब नौ के दो प्रतिबिंब हैं, एक तीन है एक माइनस तीन है। बोला गया यहाँ पे देखिए तीन और माइनस तीन, फिर चार बोला गया है, चार के दो प्रतिबिंब है, एक दो है प्लस का, एक माइनस का दो है, ठीक है। फिर पच्चीस के दो प्रतिबिंब बोले हैं, एक तो पाँच है एक तो क्या है पाँच है, पच्चीस के दो प्रतिबिंब में एक प्लस का पाँच है, एक माइनस का पाँच है, ठीक है। अब उसने बोला है आगे देखिए, पी क्यू के बीच एक संबंध दर्शाया गया है, ये आर, इस संबंध को जो आर दर्शाया, इस संबंध को पहला समुच्चय निर्माण रूप में लिखना है। समुच्चय निर्माण रूप, पहला जो पार्ट दिया गया है समुच्चय निर्माण रूप में लिखना है, मीन्स ऐसे लिखना है, ऐसे ऐसे करके, क्योंकि प्रतीकात्मक विधि जो होती है, प्रतीकात्मक विधि का दूसरा नाम है, प्रतीकात्मक विधि का दूसरा नाम है समुच्चय निर्माण रूप, क्योंकि पार्ट एक में हमने तीन नाम बताए थे, तीन नाम बताए साड़ी के, साड़ी रूप के, और तीन नाम बताए थे प्रतीकात्मक विधि के। तीनों नाम ध्यान रखना है, कोई ना कोई आपको प्रश्न में मिल जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, फर्स्ट वाले पार्ट में उसने बोला है प्रतीकात्मक विधि में, मीन्स समुच्चय निर्माण रूप। देखो भाई, अब समुच्चय निर्माण रूप ऐसे करके बताना, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। समुच्चय निर्माण रूप, समुच्चय निर्माण रूप। मेरे प्यारे बच्चों, जैसे हमने आर लिखा है, यहाँ पर क्या होता है, ऐसे करके लिखना पड़ता है, एक्स सच दैट, मतलब एक्स गाँव वाई सच दैट, दो चर में ही आपको लिखना है, ठीक है, दो चर में। अब इसके बाद में यहाँ पे एक शर्त होती है, जैसे एक्स बाई लिखो चाहे बाई एक्स लिखो, तो शर्त क्या है देख लो, यहाँ से निकलेगी। नौ जो है इसका दो प्रतिबिंब है, एक तीन एक माइनस तीन। अगर हम तीन का वर्ग करें फिर भी नौ मिलेगा, माइनस तीन का वर्ग मिले करें तो फिर भी नौ मिलेगा। मतलब वर्ग ये नौ चार पच्चीस क्या है, वर्ग दिए गए हैं, संख्याओं के क्या दिए गए हैं, वर्ग दिए गए हैं। तो मतलब बाद वाले गोले में जो भी है उसका वर्ग कर दें तो आगे वाले मिल रहे हैं। तो बाद वाले में क्या जाता है, बाई जाता है, आगे वाले में जो होता है वो एक्स होता है। तो इसका वर्ग करो, मतलब बाई का वर्ग कर दो और एक्स के बराबर लिख दो, बाई का वर्ग कर दो एक्स के बराबर लिख दो, तीन का वर्ग नौ मिला, माइनस तीन का वर्ग भी नौ मिला, क्योंकि बाई का वर्ग लिखा है किसके बराबर, एक्स के। फिर दो यहाँ पे रखो, दो का वर्ग चार होता ना तो एक्स का मान चार मिल गया, माइनस दो का वर्ग करिए फिर भी चार, पच्चीस है। अगर हम ये पाँच यहाँ पे रख दें, पाँच का वर्ग पच्चीस मिला, एक्स का मान पच्चीस मिला, वो इसमें है देखो, माइनस पाँच ये वाला इसमें रख दो, माइनस पाँच का वर्ग पच्चीस हुआ, एक्स का मान पच्चीस मिला तो ये मिला। तो ऐसे करके आपको शर्त बनाना है। और यहाँ पे लिखना है एक्स जो है किसमें बिलोंग करेगा, पहले वाले समुच्चय में, पहले पी है, और वाई जो है किसमें बिलोंग करेगा, क्यू में। तो ऐसे करके आपको लिख देना है, ऐसे करके आपको लिख देना। तो क्या बोलेंगे इसको, इसको बोलेंगे मेरे प्यारे बच्चों समुच्चय निर्माण रूप, ठीक है। फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट रोस्टर रूप में लिखे, तो रोस्टर रूम में युग्म बना के लिखा जाता है। रोस्टर रूम में क्या होता है, युग्म बना के। तो सेकंड वाले पार्ट में हम क्या करेंगे, रोस्टर, रोस्टर रूप, रोस्टर रूप में, में और लिख दो यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है, में और लिख दो। तो रोस्टर रूप में क्या होता है, आपको प्रतिबिंब देखना है। जैसे नौ है, नौ के दो प्रतिबिंब है, एक तो प्लस तीन है, एक माइनस तीन है, ऐसे करके लिखना है। जिस पे जो मिले, नौ पे तीन और नौ पे माइनस तीन, जिस पे जो मिले उसी से युग्म आपको बना लेना है। फिर चार पे कितना कितना मिलेगा, चार पे एक प्लस का दो मिला, चार पे एक माइनस का दो मिला, हमने बताया है जिस पे जो मिले उसी से आपको युग्म बनाना है। पच्चीस पे देखो क्या क्या मिला, पच्चीस पे क्या क्या मिला, पच्चीस पे हमें, पच्चीस पे मेरे प्यारे बच्चों एक प्लस का पाँच मिलेगा, पच्चीस पे एक प्लस का पाँच मिला और एक माइनस का पाँच मिला। चाहे आप माइनस का पाँच पहले लिख दो और प्लस का पाँच बाद में लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, इससे कोई दिक्कत नहीं। समुच्चय में आगे पीछे मतलब अवरोही क्रम में लिखो, समुच्चय के अंदर जो अभी अब लिखे जाते हैं या फिर युग्म, तो चाहे अवरोही क्रम में लिखिए चाहे आरोही क्रम में लिखिए, एक भी नंबर नहीं कटेगा, पूरे ही नंबर मिलेंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छः बन गए, छः बन गए, ठीक है युग्म। तो मेरे प्यारे बच्चों अब क्या उसने बोला है, उसने बोला है, उसने बोला है आगे प्रांत और परिसर। प्रांत और परिसर एकदम वर्बली, ऐसे ऐसे करके वर्बली क्वेश्चन कर सकते हो। प्रांत और परिसर, हर बच्चे को प्रांत और परिसर आना चाहिए। आर का प्रांत, देखो नंबर पड़ा है, अगला पार्ट है कि ऐसे ही बोल दिया गया, तो उसने ऐसे ही बोल दिया गया, तो नंबर ना डालो, नंबर ना डालो, नौ लिख दो, नौ, क्योंकि नंबर नहीं पड़ा है ना, पार्ट नहीं है, ऐसे ही अलग से पूछा गया है कि आर का प्रांत, तो आर का प्रांत चाहे यहाँ से देख लो चाहे यहाँ से देख लो, सबसे निकला था तो हम यहीं से देखते हैं। आगे वाले जो होते हैं वो प्रांत बोलते हैं, प्रांत नौ, नौ लिख चुके हो, चार लिख लो, चार लिख चुके हो, ये वाला चार छोड़ो, फिर पच्चीस लिख दो, ये पच्चीस दोबारा नहीं लिखेंगे क्योंकि सेम टू सेम को एक बार लिखा जाता है। नौ दो बार था, एक बार लिखना है, चार दो बार था, चार दो बार था, एक बार लिखना है, पच्चीस दो बार था, एक बार लिखना है, ठीक है। नौ, नौ चार पच्चीस हो गया प्रांत। आर का परिसर, बाद वाले जो होते हैं, बाद वाले उनको क्या बोलते हैं, परिसर बोलते हैं। जो बाद में होते हैं उनको क्या बोलते हैं, परिसर। बाद वाले उठा लो, तीन माइनस तीन, तीन माइनस तीन, ठीक है। बाद वाले उठा लो, बाद वाले जो होते हैं उनको परिसर बोलते हैं। दो पे माइनस, फिर आगे बढ़ो, पाँच पहले लिख लो, चलो पाँच पहले लिख दो प्लस का, फिर माइनस पाँच लिख दो, ठीक है। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। बाद वाले क्या होते हैं, परिसर होते हैं, लिख दो, ठीक है। ये हो गया क्योंकि प्रांत और परिसर ही मांगा गया, आठवां हो गया। नोट करिए भाई, ये कंप्लीट हुआ। अब विद इन सेकेंड में नौ बता दो, विद इन सेकेंड में बता दो संबंधों की संख्या, क्योंकि संबंधों की संख्या दो की पावर एम एन होती है। चलो उसको भी निपटाते हैं, इसे नोट कर लो। आठ हो गया ना। अब नेक्स्ट उदाहरण, ये उदाहरण आठ हुआ है, उदाहरण नौ।
उसको करवाते हैं। उदाहरण नौ की है बारी और नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। लाइक करते रहिए, विद्यार्थियों को जोड़ते रहिए परमपिता परमेश्वर के आशीर्वाद से, विद्यार्थियों को जोड़ते रहिए। रेपिड फायर क्लास चल रही है, रेपिड फायर क्लास चल रही है। नौ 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 नौ, यहाँ पे बोला है दिए गए समुच्चय हैं, हमने लिखा मेरे प्यारे बच्चों दिए गए समुच्चय, लिखो लिखो लिखो, नोट करो नोट करो नोट करो नोट करो नोट करो। माय डियर स्टूडेंट, ए बराबर कितना है? माय डियर स्टूडेंट ए है बारह, ए है बारह, सही से लिख देते हैं बारह। बी बराबर चौंतीस चौंतीस चौंतीस। वर्बली क्वेश्चन साइड कर सकते हो, ऐसे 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 इन क्वेश्चनों को सिखा देंगे लगाना। तो देखिए देखिए देखिए, ए से बी में, ए से बी में संबंधों की संख्या, ए से बी में संबंधों की संख्या, बताइए फार्मूला बताइए। रेपिड फायर, रेपिड फायर दो की घात एम एन, ये फार्मूला हर बच्चे को पता हो। समुच्चय में दो समुच्चय हैं तो ए से बी में संबंधों की संख्या, हर बच्चे को ये फार्मूला आता हो परमपिता परमेश्वर के आशीर्वाद से, तभी आप ए से बी में आप संबंध बता सकते हो। ठीक है, तो देख लो भाई, यहाँ पर हम यम का मान रखेंगे तो यम का मान यहाँ से निकाल लो, कितना हुआ दो, एन का मान यहाँ से निकालो कितना हुआ दो। ठीक है, दो दो हुआ रख दो, दो की घात दो गुणे दो, दो की घात कितना मिलेगा चार। चाहो तो घात में ही छोड़ सकते हो, घात में ही उत्तर छोड़ सकते हो, या फिर इसको सोलह कर दो, एक ही बात है भाई। दो की घात चार और सोलह एक ही बात है, चाहे ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, दोनों ठीक हैं। सरस्वती ने सर दिया, गुरु ने दिया ज्ञान, माता पिता ने जन्म दिया, कर्म लिखा भगवान। तो कंप्लीट करवा दिए हैं भाई प्रश्न उदाहरण। अब अगली क्लास में प्रश्नावली 2.3 लाएंगे, उसका भी गर्दा उड़ाएंगे। अगर ये मेरे क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्किल में। मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, धन्यवाद।